हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Infosys लिमिटेड के बारे में। कुछ रिपोर्ट्स निकल के आ रही हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूं, जिसमें आपको बताया गया है कि आखिर अब यहां से Infosys के क्या-क्या लेवल्स देखने को मिल सकते हैं और एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जो कि हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। यहां पे प्रॉपर रिपोर्ट्स हैं जिसमें आपको बताया गया है कि IT sector में जिस अकॉर्डिंग गिरावट हुई है, क्या वो गिरावट और ज़्यादा दिनों तक बनी रह सकती है या फिर अब यहाँ से ये स्टॉक्स टर्न अराउंड दिखा सकते हैं और क्या ये एक बहुत ही अच्छी लेवल है फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर में इन्वेस्ट करने के लिए। इन सारी चीज़ों पर हम यहाँ पे बात करने वाले हैं, तो वीडियो को आप पूरा देखोगे तो एक एक चीज़ें समझ में आ जाएगी। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्राइडे का सिनेरियो अगर हम यहाँ पे Infosys लिमिटेड का देखें तो करीबन 2.23% का अपसाइड मूवमेंट आपको देखने को मिला था और जो स्टॉक आपको 1800-1900 रुपए के लेवल के आसपास ट्रेड करते हुए नजर आता था वो 1500 से भी नीचे ट्रेड कर रहा है और 2% से ज़्यादा के उछाल के बाद 1459 के लेवल पर ये आपको ट्रेड करते हुए नजर आया, यानी कि चौदह सौ उनसठ के आसपास शेयर आपको ट्रेड करते हुए नजर आया फ्राइडे की क्लोजिंग में। अगर हम पिछला एक महीना देखें इस पर्टिकुलर स्टॉक के लिए बहुत ही ज़्यादा खराब रहा है, करीबन साढ़े छः परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स देखने को मिले हैं। करीबन सौ रुपये से भी ज़्यादा का डाउनसाइड मूवमेंट पिछले छः महीने के अंदर अंदर आपको इस स्टॉक में देखने को मिल गए हैं। और वहीं अगर हम बात करें पिछले छः महीने के बारे में तो वो तो हालत और ज़्यादा ख़राब रही है। करीबन 16% के आसपास का यहाँ पे आपको जो गिरावट है वो देखने को मिली है और करीबन 277 से भी ज़्यादा रुपए का यहाँ पे आपको जो डाउनसाइड मूवमेंट है वो देखने को मिला है। पिछले एक साल का परफॉर्मेंस भी बिल्कुल अच्छा नहीं रहा है Infosys जैसे स्टॉक का और केवल और केवल 8% से ज़्यादा के रिटर्न्स पिछले एक साल के अंदर आपको देखने को मिले हैं, जो कि कोई भी डेट प्रोडक्ट भी आपको दे सकता था। तो डेफिनेटली पिछला एक साल ही इस पर्टिकुलर स्टॉक के लिए ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है। अब हम यहाँ पे कुछ मेजर अपडेट्स और रिपोर्ट्स निकल के आ रही है उन पर यहाँ पे डिस्कशन कर लेते हैं। Infosys reappoints turnaround artist Salil Parekh as a boss, showers stock options on the top axis। यानी कि अगर आप देखोगे तो Infosys लिमिटेड ने एक बारी फिर से सलील पारेख को एज अ सीईओ कंपनी का अपॉइंट कर दिया है और कोई भी नए बंदे पर भरोसा नहीं किया है। एक बहुत ही बड़ा फैसला यहाँ पर लिया गया है और जो सलील पारेख हैं वो आपको जनवरी 2018 से सीईओ की पोस्ट पर अपॉइंटेड नजर आ रहे हैं और एक बारी फिर से यहाँ पे इनका अपॉइंटमेंट किया गया है। डेफिनेटली अगर आप देखोगे एक बहुत ही बड़ा फैसला जो कि कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉइंट सजेस्ट करता है। यहाँ पे अगर आप देखो इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट सॉफ्टवेयर फर्म यानी कि Infosys, उन्होंने यहाँ पे बताया कि सलील पारेख को वो यहाँ पे फिर से एक बारी मैनेजिंग डायरेक्टर और CEO for the for five more years starting from July, यानी कि अगर आप देखोगे तो अगले पाँच साल तक आपको देखने को मिलेंगे कि सलील पारेख ही इनके सीईओ नजर आते हैं। बाकी अगर आप आगे इस न्यूज़ को कंटिन्यू करो तो ESOPs to retain the top talent. The company has also rolled out the performance linked stock units to the nearly 100 top executive amid rising attrition. यानी कि अगर आप देखोगे तो यहाँ पे करीबन एक लाख चार हजार शेयर्स अप्रूव करे गए हैं, जिसमें अगर आप देखो तो सिक्स की मैनेजमेंट पर्सनल्स को जो दिए जाएंगे एज अ ESOP और करीबन तीन लाख पिचहत्तर हजार सात सौ साठ शेयर्स अट्ठासी अदर सीनियर एग्जीक्यूटिव को दिए जाएंगे। तो डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छा फैसला कंपनी की तरफ से। अब ये तो बात हो गई एक अपडेट के बारे में। अब यहाँ पे हम मेन चीज़ पे आते हैं कि आखिर ये जो स्टॉक है वो आपको कहाँ से कहाँ तक के मूवमेंट अब यहाँ से दिखा सकता है। तो अगर आप देखो अरुण मल्होत्रा की रिपोर्ट है, इन्होंने यहाँ पे बोला है कि अब जो लार्ज कैप स्टॉक्स हैं उनमें जो मेजर करेक्शन आ सकता है अगर आया तो वो केवल पाँच से सात परसेंट तक ही लिमिटेड रहेगा, कोई भारी गिरावट के चांसेस बहुत ही कम नजर आते हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे उन्होंने बोला है कि जो सबसे ज़्यादा अभी टॉप रिकमेंडेशन निकल के आती है वो है Infosys लिमिटेड की और टेक महिंद्रा, यानी कि इन दो स्टॉक में आप अपनी बाइंग यहाँ पे कर सकते हो इस पर्सनल पॉइंट पर, यानी कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पर आप यहाँ पे एक अच्छी खासी बाइंग कर सकते हो। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली इन्होंने बोला है कि जो वेरी अट्रैक्टिव लेवल पर आ चुके हैं, अगर आप देखोगे मीडियम से लॉन्ग टर्म व्यू के लिए तो वहाँ पे आपको HDFC, Infosys limited और कोटक बैंक भी कुछ यहाँ पे ऐसी रिकमेंडेशन है जिन पे आप दाव लगा सकते हो और आने वाले टाइम में आप एक अच्छे खासे रिटर्न्स इन पर्टिकुलर स्टॉक से ले सकते हो। क्योंकि अगर आप देखोगे तो ये कंपनीज तो अच्छी रही हैं, लेकिन ग्लोबल सिनेरियोज और जिस अकॉर्डिंग एफ आई आईज ने यहाँ पे सेलिंग करी है वो डेफिनेटली यहाँ से चांसेस क्रिएट करते हैं कि ये जो स्टॉक हैं जिनमें एक मेजर करेक्शन आ चुका है उनमें आप एक अच्छी खासी बाइंग कर सकते हो और आपको ये जो लेवल है वो बहुत ही ज़्यादा कम नज़र आती है इनकी वैल्यूएशन के अकॉर्डिंग।
तो ये कुछ सिनेरियोज थे Infosys लिमिटेड के बारे में। अब मैं आपको कुछ ऐसे स्टॉक्स भी बता देता हूँ जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शंस दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी का नाम निकल के आता है वरुण बेवरेजेस लिमिटेड। फ्राइडे को भी अगर आप देखोगे तो करीबन चार परसेंट का मूवमेंट था और पिछले एक साल के अंदर पैंसठ परसेंट के आसपास के रिटर्न्स इसने अपने शेयर होल्डर को बना के दिए हैं। यानी कि रिटर्न प्रोफाइल एक ऐसे माहौल में जब मार्केट में अच्छा खासा करेक्शन है, जो साल ओवरऑल स्टॉक मार्केट के लिए अच्छी नहीं निकली है, उसमें इसने पैंसठ परसेंट के रिटर्न बना दिए, तो एक डिसेंट प्रोफाइल नज़र आती है। फंडामेंटल्स पे भी अगर आप यहाँ पर नज़र डालोगे तो ना तो ज़्यादा अच्छे ना ही ज़्यादा ख़राब, थोड़े बहुत डिसेंट ही आप यहाँ पे बोल सकते हो। अब मैं आपको डायरेक्टली इसके जो कॉर्पोरेट एक्शन है उस पर लेके चलता हूँ। 6 जून एक्स डेट निकल के आती है, कंपनी ने यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया है बोनस वन रेशियो टू का, यानी कि अगर आप देखोगे तो 6 जून को आपको एग्जीक्यूशन डेट देखने को मिलती है। उससे पहले पहले आपके डीमैट में अगर वरुण बेवरेजेस के शेयर्स हैं then you will be eligible for one ratio two of bonus. तो अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं दूसरे स्टॉक के बारे में जो कि निकल के आता है टीसीएस यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज लिमिटेड। इसके फंडामेंटल्स के बारे में आपको ऑलरेडी पता है, ज़्यादा डिस्कशन करने की नीड नहीं है। कंपनी यहाँ पे एक आपको अच्छा खासा डिविडेंड देते हुए नजर आ रही है, करीबन बाईस रुपए पर शेयर का। अगर हम इसकी एक रुपए की फेस वैल्यू के हिसाब से देखें तो करीबन बाईस सौ परसेंट के आसपास नजर आता है। तो यहाँ पर जो एक्स डेट निकल के आती है 25 मई 2022, यानी कि आपके पास बहुत ही कम टाइम है टीसीएस को खरीदने के लिए अगर आपको एक अच्छा खासा डिविडेंड चाहिए तो। तो जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको बताया, आप अपनी रिसर्च कर सकते हो, अपनी एनालिसिस कर सकते हो, उसके बाद इन स्टॉक्स में अपने पोजीशन बना सकते हो, चाहे वो Infosys हो, टीसीएस हो या फिर वरुण बेवरेजेस हो। तो मैंने आपको इस वीडियो के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। वीडियो अगर काम की लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।